मान्य अध्यक्जी, जहां तक जम्मु काश्मिर की जनता और विशेशकर घाटी की जनता है, पूरी तरह से सिती नॉर्मल है, कॉंग्रेस की सिती में नॉर्मल नहीं कर सकते हैं, क्यूंकि उन्होंने यहां भासन किये थे, कि 370 हटने के बाद रख्तपात हो जाएगा, खुन क नद्या बह जाएगी, सालों सालों तक कर्फ्यू नहीं उठा पाएंगे, कुछ नहीं हुआ मानने बाद, एक भी गोली नहीं चली, एक भी जगे पे गोली से किसी भी व्यक्ति की मृत्यू नहीं हुई, मैं बताता हूँ, कि संजी ने इतनी सारी चीजे बताई, परिक्षा के अंदर 99.5% उपसी दी, आप एठिये सुनिये, आप ले, जवाब देने दीजे, अज्यक दी ठीक नहीं है, माने सदर्श ब्लीच, ये ठीक नहीं है, अज्यक दी, माने, मानिवर उन्होंने कहा, उन्होंने एक नॉर्मल सिती की बहुत अच्छी व्यक्या, जो कॉंग्रे पूस्ती मानी जाएगी, चलिए भईया, समाज में सारे लोगों की स्वास्त की चिंता अच्छे से हो रही है, वो नॉर्मल परिष्टी दी नहीं है, बच्चे एक्जाम दे रहे हैं, वो नॉर्मल परिष्टी दी नहीं मानते हैं, आप कौर्ट के अंदर, माने इनको बिठ अगर इस प्रकार से बात करना है तो आप या तो मुझे रच्छन दीजए या तो मैं जवाब नहीं होगा, माने वर आपको एंको वीपक्त पार्टी के नेचा है, इसके लिए कोई स्पेशल प्रिविलेज हैं उनको नहीं मिलता है, मेरे जवाब के बीच में खड़े हो जाते हैं हर बार, यह पद्धती ठीक नहीं, आपने उनको बताना चाहिए, माने वर 99.5% बच्चों ने एक्जाम दिया है, वो उनको ठीक नहीं लगता है, सिर्फ स्रीनगर में 7 लाख से ज़्यादा OPD के पिशंट आए, वो ठीक नहीं लगता है, सारे सानों में से कर्फ्यू हटा लिया, यह नॉर्मल नहीं लगता है, सारे सानों में से 144 हटा लिग गई, वो नॉर्मल नहीं लगता है, पूलीस पायरिंग से एक भी गोली नहीं हुई, वो भी नॉर्मल नहीं रखता है, ट्राफिक की आवाज आई ठीक दंग से हो रही है, वो भी नॉर्मल नहीं रखता है, उनको लगता है कि पोलिटिकल एक्टिविटी कब होगी, वो ही उनकी नॉर्मल सिंग की व्याख्या है, सामान्य परिस्थिती की व्याख्या दिरन जन्जे की ये है कि पोलिटिकल परिस्थिती कब शुरूँगा। सवाल का जवाब खड़ा होने के लिए खड़ा हुआ, तब मैं मानता था कि जम्मू कस्मिर की जन्टा की कोई चिंता करेगा। खड़, उन्होंने पोलिटिकल एक्टिविटी की चिंता की, इसमें भी बताऊ, सारे पंचायत के चुनाव, नरेंद्र मोधी सरकार की पहली कम में, चालीस हजार पंच सर्बंच के चुनाव हमें समापते, जो आज तक नहीं किये गए, सालों सालों तक इनके सासन में नहीं हुए, इसके बाद में, कालू का पंचायत की सीटो के, फिर माने सरज जा, आप कॉङ्रेस के डल के नेता हैं, आप तोड़ी पॉड़ी प्रतिश्टा बनाए रखो, ऐसे क्या करते हो? एक बिट एक बिट एक बिट बाने गरमंती जी एक बिट आप कॉंग्रेश संसरी दल के सदन में नेता आएं गरीमा बना के रखो आपने प्रश्ट पूझा माने गरमंती जवाब दे रहे हैं आप माने वर इसके बाद में ब्लॉक के चुनाव हुए सारे के सारे तेरसिल पंचाय ब्लॉक के चुनाव सांटी से हुए लगबग लगबग 95% से ज्यादा वोटिंग हुई है कहीं पर भी हिंसा नहीं यह पॉलिटिकल नहीं है क्या यह भी पॉलिटिकल है और जहां तक राजनितिक नेताओं का जैल में रहने का सवाल है प्रतिबंदित आदेसों के तहर मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि हमें किसी को भी एक दिंग ज्यादा जैल में रखने की जरूरत नहीं है ना इच्छा भी जब वहां का प्रसास नेरे करेगा तब उनकी रिहाई हो जाएगी और इसमें अरे सुनो आप सुनो ना आप सुनो अब इतना जोर जोर से बोल रहे हैं अभी ये सब पांच मेने छे मेने से जैल में है फारुक अब्दुला के पिता सेख अब्दुला को कॉंग्रेस पार्टी ने साब 11 साल तक जैल में रखा था 11 साल तक त्रीमती इंदिरा गांधी प्रदान मनती थी मगर हम उनके नक्से कदम पर चलना नहीं चाते हैं जैसे ही प्रसाशन उचीद मानेगा उसको छोड़ देगा हमारी कोई इंटर्फिरेंस नहीं होगी और यह आपका कल्चर है कि प्रसाशन को यहां से फॉन करकर इंटर्फिर से इतना कहना है कि कुछ नेता जो जैल में हूं की चिंता सबने करनी चाहिए वो भी करें मैं भी कर रहा हूं मगर ज्यादा चिंता घाटी के जनता की करकर अगर आप सवाल पूत्ते तो घाटी की जनता को लगता कि कॉंग्रेस पार्टी हमारी भी चिंता कर रही है सिर्फ पॉलिटिकल एक्टिविटी की चिंदा में की